इस वक्त हमारे साथ उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह जी हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका। आज क्या कार्यक्रम रहा? पहले तो सुबह के कार्यक्रम के बारे में जानना चाहेंगे, जो मीटिंग हुई पूरी, क्या कुछ उसमें बातचीत हुई?
देखिए, राज्य कार्य समिति किसी भी सांगठनिक दल का दायित्व होता है, एक सतत प्रक्रिया है। राज्य कार्य समिति, राष्ट्रीय कार्य समिति, जिला कार्य समिति, मंडल कार्य समिति, तो हम लोगों के सांगठनिक दलों का ये एक सतत प्रक्रिया जो हमेशा चलती रहती है। मैं समझता हूं कि हम ये राज्य कार्य समिति में हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय नड्डा साहब का हम लोगों का उद्बोधन मार्गदर्शन मिला तो कार्यकर्ताओं में उत्साह का संचार हुआ, उत्साह बढ़ा। तो मैं समझता हूं कि इसके कारण जो है हमारे सांगठनिक दृष्टि से हमारे पूरे प्रदेश के भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं को ताकत मिली है। और रही बात आम महोत्सव की, तो ये हमारा तीन दिवसीय आम महोत्सव आज संपूर्ण हुआ। हम उद्यान विभाग के अधिकारियों के लिए एक बड़ी उपलब्धि थी। हम लोग तीन दिन से तो लोग आए हैं, लेकिन उद्यान विभाग के अधिकारी कम से कम एक सप्ताह से लगातार पलक पावड़े बिछाए, लोगों की व्यवस्था इस कार्यक्रम को संपन्न करके और राज्य के किसानों को <coughs> निर्यात का क्षेत्र हो, चाहे उत्पादन में गुणवत्तापरक उत्पादन के क्षेत्र हो, लोगों के अनुभव साझा करने का एक अवसर था। दूसरे राज्य के किसान आए, वहाँ पर कैसे आम उत्पादन होता है, कैसे गुणवत्तापरक उत्पादन होता है, कैसे वहाँ का एक्सपोर्ट होता है, तो इन सारी चीज़ों के लिए एक दूसरे के अनुभव साझा किए गए। मैं समझता हूँ उत्तरोत्तर यह आम महोत्सव प्रगति कर रहा है। पिछले साल अगर हमारे में तीस हजार लोगों ने प्रतिभाग किया होगा, प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष, प्रत्यक्ष मिला करके, अप्रत्यक्ष तो मीडिया के माध्यम से आप लोगों के माध्यम से बहुत हुआ होगा, लेकिन प्रत्यक्ष पिछले साल अगर तीस हजार रहा होगा तो इस बार पचास हजार लोग यहाँ पर अवध शिल्पग्राम में आकर के इस महोत्सव में आए, आमों को देखा, इनका स्वाद चखा, कैसे आम पैदा होता है, कैसे हम उगा सकते हैं उसको, कैसे गुणवत्तापरक आम तैयार कर सकते हैं, कैसे दुनिया के बाजारों में हम अपने आप को आम को पहुंचा करके और ज़्यादा मूल्य ले सकते हैं। ये सारे अनुभव एक दूसरे ने यहाँ साझा किए जो एक दूसरे के काम आएंगे। उत्तर प्रदेश का अनुभव महाराष्ट्र के लिए भी काम आएगा, महाराष्ट्र का अनुभव उत्तर प्रदेश के लिए काम आएगा। तो ऐसे बहुत सारे राज्यों के अनुभव एक दूसरे से साझा किए। निर्यातक लोग भी यहाँ पर थे, जिन लोगों ने भी देखा कि कौन सा आम की सेल्फ लाइफ ज़्यादा है, कौन सा आम हम ले जा सकते हैं विदेशों की बाज़ारों तक, तो ये सब चीज़ों के लिए आम महोत्सव रहा है। और तीन दिवसीय आम महोत्सव पहले दिन उत्तर प्रदेश के यशस्वी मुख्यमंत्री के द्वारा, माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया। आज कृषि मंत्री जी के द्वारा इसका समापन किया। हमारे राज्य के अधिकारी लगातार इसकी सफलता के लिए मेहनत किए, परिश्रम किए। मैं सबको धन्यवाद देता हूँ। उत्तर प्रदेश के सभी बागवानों को, उत्तर प्रदेश के हमारे उद्यान विभाग के और उन विभागों के अधिकारी जिन्होंने इसमें प्रत्यक्ष परोक्ष रूप से सहयोग किया, उनका सबका मैं धन्यवाद देता हूँ।
सर, ये तो हो गई आम महोत्सव की बात। अगर बात की जाए जो आज सुबह मीटिंग थी, उसमें जैसे भूपेंद्र चौधरी जी ने अखिलेश यादव जी को चेतावनी दी कि कांग्रेस से दूरी बना ले, कांग्रेस भस्मासुर है। भाजपा को कहाँ लगता है कि कहाँ कमी रह गई, क्यों सीटें कम हुई?
मुझे बताओ, भाजपा कहाँ कम सीटें पाई हैं? आपको लगता है उत्तर प्रदेश में जितना प्रतिशत मत भारतीय जनता पार्टी को 2022 में मिला था, उतना मत प्रतिशत 2024 में मिला है? तो हम तो जनमत, अब सीट कम हो जाना अलग, लोगों की आस्था भारतीय जनता पार्टी में अगर कम हुई होती तो मत प्रतिशत हमारा घट जाता।
सर, सीटें कम हुई।
हमारे भारतीय जनता पार्टी में लोगों की आस्था, उत्तर प्रदेश वासियों की आस्था कम नहीं हुई, इसलिए हमारा मत प्रतिशत पिछले पिछले चुनाव के हिसाब से था। तो ये गुणागणित सीटों का होना अलग बात है। अभी हमारी तेरह राज्यों में सरकार है, किसी की सरकार है? कोई दूसरे दल, चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे कांग्रेस पार्टी हो, किसी राज्य में होगी, कहीं पूरब में होगी तो पश्चिम में नहीं, जैसा आपने नड्डा जी की बात सुनी है। और हम भारतीय जनता पार्टी की सरकार हिंदुस्तान के उत्तर, दक्षिण, पूरब, पश्चिम, मध्य सब जगह हमारी सरकारें, मतलब हमारे फॉलोअर्स हैं, हमारे जीते हैं, सांसद हैं, विधायक हैं। सबसे ज़्यादा सांसद भारतीय जनता पार्टी के पास हैं, सबसे ज़्यादा विधायक भारतीय जनता पार्टी के साथ हैं, सबसे ज़्यादा नगर पंचायत, जिला पंचायतों में हमारा वो है। तो मैं नहीं समझता कि भारतीय जनता पार्टी कहीं पीछे है, कहीं कमज़ोर है।
ये थे हमारे साथ उत्तर प्रदेश के राज्य मंत्री दिनेश प्रताप सिंह, जिन्होंने कई मुद्दों पर बात की। वहीं साथ ही इन्होंने यह भी बताया कि आखिर भाजपा सीटें अपनी लाने में नाकाम क्यों रही। वहीं आज जो सुबह मीटिंग भी हुई उसके बारे में भी उन्होंने जानकारी दी। Yogesh Mishra, Dynamite News, Lucknow.